दोस्तों, आज हम शुद्ध ताज़े दूध से पनीर बनाने का तरीका सीखेंगे और ये पनीर घर में ही आसानी से बनके तैयार हो जाएगा। भगोनी में दूध ना चिपके, इसके लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद इसमें दूध डालेंगे। दूध को उबालेंगे, एक उबाल आने के बाद में दूध को बंद कर देंगे। दूध को दो मिनट तक ठंडा करेंगे, जिससे पनीर सॉफ्ट, स्पंजी और स्वादिष्ट बनेगा। दो मिनट हो गए हैं, दूध ठंडा हो गया है। अब हम इसमें चार चम्मच विनेगर और चार चम्मच पानी मिला के डालेंगे। डायरेक्ट विनेगर नहीं डालेंगे, इससे पनीर अच्छा नहीं बनता है, इसलिए हम पानी मिला के ही डालेंगे। और विनेगर को थोड़ा थोड़ा करके दूध में डालेंगे, फिर चम्मच से हल्का हल्का चलाएँगे, एक ही दिशा में चलाएँगे जिससे पनीर सॉफ्ट बने। चारों तरफ़ चम्मच घुमाते हुए नहीं चलाएँगे, नहीं तो पनीर टाइट बनेगा और ख़राब बनेगा। जब तक दूध पानी ना छोड़ दे और पनीर इकट्ठा ना हो जाए, जब तक हम विनेगर डालते रहेंगे। जैसे ही दूध पानी छोड़ दे, विनेगर डालना बंद कर देंगे। दूध फटना शुरू हो गया है, अब हम थोड़ा सा और विनेगर डालेंगे। थोड़ी देर बाद दूध पूरा पानी छोड़ देगा और छेना छेना एक तरफ़ हो जाएगा, जिससे हम पनीर बनाएँगे। दूध ने पूरा पानी छोड़ दिया है, अब हम एक साइड इकट्ठा कर लेंगे धीरे धीरे और बहुत अच्छा पनीर बनने वाला है। पानी पूरी तरह से छोड़ दिया है दूध ने। देखिए आप पीला पीला पानी दिख रहा है और सफ़ेद सफ़ेद जो है छेना पनीर दिख रहा है। और ये पनीर बहुत ही सॉफ्ट बना है, हाथ लगा के देखेंगे बिल्कुल नरम रहेगा। अब हम घेरे तले की एक भगोनी में छन्नी रखेंगे। छन्नी के ऊपर एक सूती कपड़ा रखेंगे, उसमें हम पूरा पनीर छान लेंगे। पानी पानी नीचे चला जाएगा और छेना पनीर ऊपर रह जाएगा। विनेगर की खटास हटाने के लिए हम ठंडे पानी से अच्छे से इसको धो लेंगे और धोएँगे। धोने के बाद में पूरा खटास निकल जाएगी। उसके बाद हम इसको पनीर बनाएँगे। अच्छे से पूरा चला चला के चम्मच को पानी डाल डाल के तीन चार बार साफ़ कर लेंगे पूरा, जिससे खटास पूरी तरह से निकल जाए। इस तरह से पनीर बनाते हैं तो पनीर बहुत अच्छा बनता है। अब हम कपड़े को चारों तरफ़ से लपेट के अच्छे से घुमा घुमा के इसका पानी पूरा निकाल देंगे। ऐसा करने से पूरा पानी निकल जाता है। अब हम इसको रुमाल में लपेट के जितने साइज़ का चाहिए उस साइज़ से फैला के ऊपर से भगोनी रखेंगे। यदि पानी को जल्दी सोखना है तो मोटा एक टावल लेंगे, टावल में लपेट के ऊपर से जो पानी निकला है इसका, वही वज़न वाला पानी इस पर रख देंगे, ज़्यादा वज़न रखने की ज़रूरत नहीं है।
इस तरह से पनीर बन के तैयार हो गया है। पानी पूरा सोख लिया है, पूरी नमी ख़त्म नहीं करेंगे इसकी। पनीर बहुत अच्छे से बन गया है, चिपक गया है। करीब इसमें पंद्रह बीस मिनट हमने उसके नीचे रखा था भगोनी के नीचे। इस तरह से पनीर, बहुत नरम पनीर, बहुत अच्छा थिक वाला, सफ़ाई वाला बन गया है। इसको हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे तो और अच्छा हो जाता है। पनीर के अब हम पीस काट रहे हैं। बिल्कुल सॉफ्ट है, स्पंजी बना हुआ है, देखने में भी अच्छा लग रहा है और स्वाद में भी बहुत अच्छा है। घर का शुद्ध देसी पनीर बना हुआ है। इससे जो भी हम पकवान या सब्जियां बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी बनेगी, जो प्रोटीन से भरपूर होगी। दोस्तों, आपको पनीर का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल कर दें, जिससे आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। पनीर बहुत सॉफ्ट बना है, अच्छे पीस कट गए हैं। दो तीन दिन हमें स्टोर करना है तो हम इसको पानी में डाल के स्टोर करेंगे। इससे पनीर फूल भी जाता है और स्पंजी भी रहता है और जल्दी ख़राब भी नहीं हो सकता है। इसको हम फ्रिज में तीन दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं रख के। पनीर बहुत स्पंजी बना है, पनीर घर का बना हुआ है, इसलिए पनीर हेल्दी है। बाज़ार से अच्छा घर का पनीर होता है जो पूरे परिवार को स्वस्थ रखता है। इसलिए आप अपने घर पे वीडियो देखकर पनीर बनाएं और कमेंट हमारे साथ शेयर करें। एक बार फिर से संक्षिप्त में इसका विवरण बता देते हैं। दो लीटर हमने दूध लिया है, विनेगर को पानी के साथ मिला के डाला है, चम्मच को एक ही दिशा में चलाया है, छन्नी पर कपड़ा डाल के छाना है और वजन से दबाया है, पानी में डाल के फ्रिज में स्टोर करेंगे।